अस्सलाम अलेकुम चली आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और समझते हैं आप लोग के टेंद क्लास के उर्दू के रोशनी बुक का एक चेप्टर जो की बहुत ज़्यदा इंपोर्टेंट है और इस चेप्टर से एक्जाम में बार-बार कोश्टन पुछे जाते है और इसलिए इसको इंपोर्टेंट समझते हुए मैं आप लोग को ये पढ़ा रही हूं आप लोग के रोशनी बुक का ये चेप्टर नमबर 3 है और चेप्टर का क्या नाम है वातरक के किनारे क्या नाम है वातरक के किनारे और ये एक अफसाना है अफसाना किसे कहते हैं मैं आप लोग को अल्रेडी बता चुकी हूं जब मैं द्रक्षा का पढ़ा रही थी लेकिन फिर भी कोई दिकत नहीं एक बर फिर बता दे रही हूं अफसाना किस्टा और कहानी कोई आम तोर पर अफसाना कहते हैं जिसको एक ही बैठक में पढ़ा जाते हैं तो यह क्या है कहानी ह और यह जो अप लोग का अफसाना है वातरक के किनारे यह एक गुजराती अफसाना है गुजराती कहानी है ठीक है गुजराती भासा में लिखा गया है ठीक है गुजराती भासा कहां का भासा है तो गुजरात का भासा है ठीक है तो यह गुजराती भासा है और इस कहानी को इस गुजराती कहानी को लिखने वाले कौन है वह है पन्ना लाल पतेल सकते मुस्टनिफ को मतलब भी होता है लेखक इस चप्टर के लेखक कौन है लिखने वाले कौन है ठीक है मुसानिफ या आफ सा nella नदेगार कोई भी बोल सकते है ठीक है और यह जो अप लो का गुजराती बहासा में कहानी लिखा गया है इसको उर्दू में translate करने वाले हैं मजहरूल हक ठीक है मतलब यह जो कहानी पर्नलल पटेल गुजराती भासा में लिखे हैं उस गुजराती भासा में लिखे हुए कहानी को उर्दू में ट्रांसलेट उर्दू में तर्जमा मजहरूल हक ने किया है मजहरूल हक अलवी पूरा नाम है ठीक है मुतर्जी में यह ट् कि नाम क्या था उनका तखलूस किया था उनका तखलूस क्या था इसा कुछ नहीं पढ़ना है इसमें डिरेक्ट मुसानिफ का नाम हो गया पन्नलाल पतिल इनके बारे में अब कुछ नहीं पढ़ना है और ना एक्जाम में कोश्टन पूछेगा कि इनका जन्म कब हुआ था इसा कुछ नहीं पूछेगा सिर्फ ये पूछ सकता है कि वातरक के किनारे अपसाना के रहती है वह इसमें का में रोल निभा रही है में करेक्टर है ठीक है यहां पर समझे वातरक एक नदी है ठीक है वातरक क्या है एक नदी है जो कि गुजरात में और इस वातरक नाम के नदी के किनारे एक गाओं रहता है गाओं बसा रहता हैं और उस गाओं में सबसे तो उसी गाव में नॉल रहती है कि अपने मॉसा मौसी की घर में रहती है इसके जो फोनुकी अपनी ऑ़ मही बन राता है और और हम पर बहुत खतरना खतरनाकफ ठाकुर है तो ख्ताकुरों के डर से ही इसका जो पहला पती है इसको छोड़कर भागा जाता ए obsessed चला जाता है हमेशा के लिए तो इसका पहला पती तो गया छोड़कर फिर इसके मौसा मसी कुछ सालों के बाद नौल के दूसरी साधी करते हैं दूसरी साधी जो होता है नौल तो बहुत खफसूरत रहती है इसका दूसरी साधी हो जाता है उसके बाद होता यूँ है कि इसका मने को लाकर लड़की के घर में रख दिया जाता है उसी लड़के को बोला जाता है घर झमाईं तो यहांपर नॉल की जो दूसरी शादी वी रहती है वह वहां मुखिया रहता है वो क्या करता है नौल को छेड़ देता है उसे बत्तमीजी करता है तो नौल चुप चप घर आती है और अपने घर वालों को ये बात बताती है तो उसका जो दूसरा पती रहता है वो बहुत जदा गुस्टे में आ जाता है और क्या होता है कि उसका जो था और एक कानूनन जुर्म भी था तो अब क्या हुआ नौल के दूसरे पती जिसने मडर किया था मुखिया का उस पर केस ठोका गया लब केस चलने लगा और पूलिस चारो तरफ घुमने लगी इसके दूसरे पती को ढूंड रही थी जेल लेकर जाने के लिए ठीक है तो नौ के सोहर को लेकिन क्या गया रहता है भास गया रहता है जंगल में असा रहता है लेकिन जो इसका शोहर रहता है नौल को करता है चुरे चुपके के आकर उसका पति भेश बदल कराया, पंडित का, तो नॉल उस पंडित को पहचान न सकी, अपने सहर को नहीं पहचान सकी, और उसने जब अपना असली रूप दिखाया, इसे दाड़ी मोच नहीं हटाया जाता है, पंडित का रूप लिया था, तो दाड़ी मोच, पगडी उरी सब लगाया रहता है तो वह हटाता है और अफना असली रूप दिखाता है तब तक उसका जो उस गाउप में घूमरी पुलिस होती है उसको पकड़ लेती है और लेकर जेल चली जाती है और बैचारी जो नॉ설 होतीस है वह अपने सबसे पहला देखी कोश्टन क्या है अफ्साना नेगार पन्नालल पटेल का तालूक किस सोबे से हैं तो अफ्साना नेगार जो पन्नालल पटेल हैं मुसनिफ इनका तालूक गुजरात के सोबसे हैं ठीकिए दूसरा सवाल है अफसाना किस सिर्फ से अपनी वाकुफियत जाहिर की ठीक आफसाना किसे केतें अब लोगों को बताना हैं ठीके तो अफसाना किसे केतें मैं ऐप दरक्षा का बुक पढ़ा रहे थी ना उसमें भी बता चुकी हूं और अभी मैं आप लोगों को इस वीडियो में भी मैं बता दी हूं कि कुस्सा कहानी को भी आम तोर पर अफसाना कहते हैं जिसको एक ही नसस्त में पढ़ा जा सके ठीके तीसरा सवाल है जेरे निसाब अफसा मौश्रती यानि की समाजी का अफसाना है यहां पर समाज के तबके को दिखाया गया है कि समाज में कैसे ब्योहार किया जाता है कैसे मनलब बड़े लोग ठाकुर लोग क्या गरीब लोग के साथ कैसे बढ़ताओ करते हैं यह दिखाये गया है तो आप लोग क्या लिखेंग अपसाना आप लोग पढ़ें वातरक के खिनारे इसका मरकजी ख्याल अप लोग को क्या ख्याल आता है इसका पूरा खुलासा करना है तो आप लोगों खुद से करेंगे दूसरा सवाल है अपसाना अपनी समाजी हसियात के सांथ किस हद तक वावस्ता है मुक्तसीरन जवाब दीजिए यह जो अफसाना है यह समाजी हसियात यानि कि समाज से किस तरह रिलेट है किस तरह संबंध है यह आप लोगों को बताना है इस अफसाना को ठीक है तीसरा सवाल है मौश्रती और इखलाकी कदरों के सांथ अदब के रिस्ते की वजाहत कीजिए यहां पर आप है और आसान है आप लोग खुद से भी लिख सकते लिजे इतना ही कोश्टन है अब इसी के सांथ आप लोग का यह चेप्टर नंबर थ्री वातर के किनारे कंप्लीट होता है ठीक है इस चेप्टर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट करकर पूर सकते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में हम लोग अगले चेप्टर को स्टार्ट करेंगे मैं देखूंगी कौन इंपोर्टेंट है और वो मैं आप लोग को पढ़ा दूंगी ठीक है तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है के लिए जाहिंद और खुदा हाफिज